पुन्यार्चक हैं श्रीमती मीलू, संजीव जैन नेता जी, समन्वई जैन, श्रीमती बीना जैन, अमित जैन, राहुल जैन, श्रीमती राशी जैन, शुभम जैन, आनदपुरी कानपुर हम अपनी वाणी को अगर बहुत अच्छे ढंग से रखते हैं, साज बर्वों के जंगले खतम हो जाएंगे, तलाग खतम हो जाएंगे, परिवाय में असान्ती खतम हो जाएगी, अगर थोड़ी सी वाणी में हम नमरता ले करके आजाएं, और थोड़ा सुन्नी की आदट डाल ले, कठोल बचनों को सुन्नी की आदट डाल ले, तो सब कुछ हो जाएगा, पिता पुत्र डाइनिंग टेबल पर बैट करके भोजन कर रहे थे, और बेटे की बहु के यहां स पांच किलो जुद्ध अठपेरा घी आया था, वैसे ही सांती दायवा का घी 24 रोपे किलो, 25 रोपे किलो है, और वो घी आया था, उनके घर में गीर गाये थी, यहने मायके से घी आया, और उस घी को गरम करके, चान करके, तो को तब लोग साहिए, मुझे नहीं लगता कि आ आप लोग घी बजायव से लाते हैं, उसको गरम करते हों, फिर उसको चानते हों, फिर चान करके फिर अपने उपयोग में लेते हों, साइद, मुझे तो नहीं लगता, तो तरीका उसी का वहीं है, शाए अटपेरा घी क्यो नहों, उसे कप्डे से चानना चाहिए, च्छनन करके और फिर उसे च्छाने कपड़े से और कपड़े से च्छान करके फिर बर्नी आदी में भरें तो वह बहु ने ऐसा ही किया मगर जब बर्नी उठा रही थी तो वह सिलिफ हो गई अपाज के लोगी की काज की बर्नी फूट गई पिता पुत्व बैठे थे भोजन का रही पिता जी ने का देखो क्या हुआ उन्हें कुछ नहीं बर्नी फूट गई सॉरी साशु के हाँ से फूट गई थी बर्नी बहु से नहीं बहुत समस्दाइव थी आगरा की थी और बेटे से पिता ने का देखना क्या हुआ उले कुछ नहीं मम्मी के हाँ से बरनी फूट गई जो अभी घी आया था सस्वाल से उले तुझे कैसे मालू यहां बैटे-बैटे कैसे क्या तुझे अवधी गयानी है निमत्य गयानी है उले नहीं पिता जी उले देखकर के आओ देखने जाता है तो बहु काज बीन रही थी और एक कपास लेकर के घी को सोक सोक करके एक दूसरी बरनी में रख रही निचो रही थी पिटा लौट करके आया और पिता जी से कहा पिता जी मा के हाँ से बरनी फूट गई है जो पाज के लोग घी आ बोले तुझे मालूं कैस अगर मेरी पत्नी से फूट थी तो मंमी का जो लेक्चर चालू होता कितने दिन तक चलता, मंदर में चलता सहेलियों पर चलता, फौन पर चलता कैसी निक्रष्टेप पाँच किलोगी पानी में मिला दिया फोड़ी बन्नी, अकल है ही नहीं बड़ी पड़ी लिकी बनती है और क्या क्या बर बलाती तब वो टंकार तंकार घर में आग लगा देती है तंकार घर को बरवाद कर देती है और जंकार प्रेम वासल को भर देती है हम अपनी बाणी में तंकार न लाएं हम अपनी बाणी में प्यार परसाएं बहुत मीठी तरीके से हम बारतालाब करें कैसे होते थे भाई भाई कितना प्यार होता था भाई भाई में एक पिता मरने लगे पचास वीगा जमीन थे उनकी दो बेटे थे पिता ने कहा बेटा हमारे जीते जी हम दो हिस्सों में जमीन को बाट देते हैं 25 वीगा तुम ले लो 25 वीगा तुम ले लो पिता जी ऐसी कोई बात नहीं हम सब एक हैं पुले नहीं बेटा भविस की किसी ने नहीं देखी और पिता ने बाट दी और अपने खुद जाकर के लाइन खिचवा दी पेर लगा दी है ठीक है बौनों भाई एक साथ खेतों पर जाते फसल बोते फसल कटवाते बड़ा भाई चोटे भाई से कहता बेटा मैं घर जा रहा हूं साम का समय हो रहा है बोचन करना है मैं जल्दी आ जाओंगा तुम देखना ये कर्मचारी कुछ गरवड़ी न करें ठीक है भाईया चोटे भाई ने सोचा कि मेरे तो भी दो बच्चे ही है और बड़े भाईया के चार बच् रहे हैं पॉरन उसने अपने भाई को कर्योंचारी को बुलाया अब बुले 15 बोरे गेहूं जल्दी भरो और भाईया के गेहूं के ठेर में डाल दो पता ना चले कौन कह रहा है चोटा बहिया क्योंकि भाईया के चार बच्चे मेरे तो दो हैं और खोब खेती है और फटा फट बोरों में भर करके उस धेर में मिला दिये 15 बोरे और चोटा भाईया देखता रहा कटाई चल रही थी सब कुछ हो रहा था बड़ा भाईया आ गया साड़े-चार बचे जाओ भाईया तुम भी भुचन करके आजा बड़े भाईया कहता है क्या करना है इतना तो है चो चोटा भाईया है दो बच्चे हैं चोटे-चोटे हैं परिशानिया होती है विस्तेदार इनके बहुत हैं आना जाना लगा रहता है तो बड़े भाईया ने भी 15 बोरे अपने धेर में से भरवाए और चोटे भाईया के डेर में डलवा दिये कि लोग उन्हें मालूम नहीं क्यों कि चोटे हैं ने किया सोचा की इनकि दो बच्चे हैं चोटे हैं परिसानी विस्तेदार हहें इनके आते जाते रहते हैं बड़े घर की बहूँ है द्यना लेना बहुत पढ़ता है और हमी क्या करना है और बस उन्होंने पंद्रा बोरे उठा करके यहां डलवा दिये चोटा भाईया आया को कुछ किसी को पता नहीं अपने अपने बोरे भरवाते गए और जब करना कमा ने कहा सेट जी बड़े भाईया ने 15 बोरे आपके इसमें डलवाए हैं क्या और वहां पर सेट जी चोटे भाईया ने 15 बोरे आपके खेत में इसमें के उह में डलवाई थे ओहो बना भाईया छोटा भाईया दौनों एक दूसरे के पास जाने जाही रहे थे और दौनों बीच में गले मिल गए बोले भाईया ऐसा ही प्रैम जीवन के अंत तक बना रहे तो हम अपने पिता की इज़त में चार चान लगा देंगे लोग कहेंगे कि हमने ऐसा पिता पाया और पिता सोचेंगे हमने ऐसे बेटे पाये जो राम और लक्ष्मन का रूप है ऐसा प्यार ऐसी वाचनिकता ऐसा बिने अगर हम अपने जीवन में कर लें तो बंदू हमारा मनुष्य होना सार्थक है नहीं तो मनुष्य तो बहुत है हमारे अंदर मानोता नहीं है मानो बहुत है मगर मानोता का भाव के कारण आज हम एक बिसरे के खून के प्यासे होते चले चारे हैं हम नपरतो घ्रना से भरते चले जा रहे हैं हम बिने सील नहों कर हंकार में अपने जीवन को बिताना चाहे रहे हैं, पंदो कुछ नहीं है, सब यहीं पड़ा रह जाएगा, कुछ नहीं जाना साथ में, क्या लेके गए, बड़े-बड़ी हस्तियां आपके सामने से चली गई, बड़े-बड़े योधा चले गए, बड़े-बड़े सेट, साउकार चले गए, बड़े-बड़े राजा, महराजा चले गए, कौन नहीं गया, क्या लेकर के गया, सिकंदर एक बहुत बड़ी सिच्छा देकर के गया है सारी दुनिया के लोगों को, जिनको धन का हंकार है, ब अहंकारी था, सारी दुनिया को अपनी मुठी में बानना चाहेता था, सब कुछ अपना बनाना चाहेता था, कि सब मेरे अंडर में रहें, उसकी वाणी में भी बड़ी करकस्ता थी, बड़ा हंकार था, मगर सिकंदर को जब एक गुरू का सानिद मिला, दिगंबर गुरू का, तब उनसे भी वो हंकार में कहता है, चलो, तल्वार की नौप पर ले जाना चाहेता था, सिकंदर की तल्वार का नाम से सारे लोग कापते थे, मगर जब पुझवर के सामने तल्वार ले करके गया, तो पुझवर कहते हैं, क्या, पुदगल पुदगल को ड़वाना चाहेता है, क्या करेगी ये तल्वार पुदगल को ही काटेगी, मैं पुदगल नहीं हूँ, मैं एक चेतन सरूप आत्म तर्त्त हों, तुम क्या मुझ आत्मी भाव था, वो कहा सिकंदर, थोड़ा सा नीचे उतरो, थोड़े अंकाव से नीचे उतरो, तुमारी जीवन मात्वि साथ दिन का से से सिकंदर, अभी भी तुम अपने जीवन को बदल सकते हो, सारे पापों को तुम भो सकते हो, तुमने जो अत्याचार वगानीतिय लूट पाट करके, दीन हीन राजाओ को जुका करके, उनकी धन, दौलत, संपत्ति तुमने अपने कब्से में की है, मैं पूछना चाहता हूँ इसे गंदर क्या है, तुम अपने साथ ले जाओगे, तुमने जो कुछ किया है, उसमेंसे तुम क्या लेकर के जा सकते हो, मुझे बताओ, सिकंदर नत्मस तक हो गया, चबनों में गिर गया, और कहा, आप जैसे गुरू की मुझे आवसकता है, और मेरे गुरू ने भी अरस्तु ने कहा था, की भारस से एक सैंट लेकर के आना, आप चलें, पुछवर ने कहा कि मैं कैसे जाओंगा, गुरू ने आज्या नहीं दी, मगर, पुछवर ने देखा कि इसके जीवन को सुबावना बहुत जरूरी है, थोड़ा सा दोस लगेगा तो लगेगा, मगर इस आदमी को मैं, अब आदमी नहीं रहने दूँगा, इसे एक सादू के रूप में दिखाऊंगा, सादू सा बनाऊंगा इसे, और सारी दुनिया इससे सबक लेगी, सिकंदर को पती दिन उन्होंने संबोधन दिया, और सिकंदर जब मरने लगा, तो सिकंदर ने कहा कि मेरा जनाजा, मेरे परिवार के कोई भी ब्रत्ति नहीं उठाएंगे, कोई विस्तिनाव नहीं उठाएगा, कोई राजकुमार नहीं उठाएगा, कोई राजा महराजा नहीं उठाएंगे, ना मेरे अधिनस राजा आएंगे, आएंगे मंगर मेरे जनाज़े को कोई नहीं उठाएगा मेरे जनाज़े में कंधा लगाएंगे बढ़े बढ़े जोस्था चार पांत्रिक, मांत्रिक जोस्था चार नीम, हकीम, बैद सारे लोग मेरे जनाज़े को उठाएंगे और मेरे दोनों हाथ इस जनाजे से बाहर निकाल करके रखना जनाजे means अर्थी गबावे भी कहते उससे बाहर निकालेंगे उससे बाहर निकाल करके सारी दुनिया को बताएंगे सिकंदर गया जब दुनिया से सभी हाली बहाली थे और सामने पड़ी थी दौलत और दौनों हाथ खाली थे ये दिखाना चाहूंगा मैं फेम कहां खतम होता है रिस्ता कहां खतम होता है अंकार कहां से उत्पन होता है ये सारी दुनिया को मैं दिखाऊंगा ये पैसा एक अंकार का बीजारो पड़ है बिने सील्टा का बिना सक है और सिकंदर ने ये करके दिखाया सारी दुनिया को बताया कि सिकंदर गया जब दुनिया से सभी हाली बहाली थे सामने पड़ी थी दौलत और दोनों हाथ खाली थे क्या ले गया बंद्यो हम भी सब कुछ यहीं छोड़ जाएंगे सब कुछ हो जाएंगे बहुत सुना रहा है मुका है बीपने वाली घड़ी को कौन लोटा पाएगा इस धरा पर इस धरा का सब धरा रह जाएगा जिन्द की भरका कमाया साथ में क्या जाएगा यहसौ सरे खो दिया तो अंत में पस्ताएगा ऐसी बहुत सारी घटना है बंदु में बताओंगा समय समय पर कि कैसे कैसे लोगों के मन बिचलित हुए और क्या धमाका हुआ और कितना ले गए अगर उसका 10% भी दे जाते तो पुन ऐसा बढ़ता कि जिसका कोई हिसाब नहीं अभी एक इस्तान पर तत्वासू चल वहाँ था चालिस लोगों की फ्रांग स्कॉट आईए सर्वे करने के लिए आती है पचास तीन दिन उसा बुकी सो देड़सु दुकानों पर उनोंने सर्वे किया और एक दुकान पर पट्टी चले और नीचे उतर जाए वो कि नहीं इसको बाद में देखेंगे वहाँ पीछे दुकान के पीछे बिटिया तर त्वासू लिख र और इतना बड़ा है वंद्वो पुन्य का ओरा इतना बड़ा होता है इसलिए कुछ नो कुछ अपनी सक्तियों को ना छुपाते हुए लोको दे कर ध्यान रख करके आंगे बढ़ें तभी जीवन का आनंद होगा वंद्वो बहुत कमाया बहुत कमाया मैं तो कहता हूं हर व तो एक लाग से जादा दान नहीं करेगा हम तो कहते है इतिहास देख लो जितना तुमने जब से कमाना सुब किया है और आज तक में एक लाइन खीच करके देख लो दान कितना दिया है और तुमने अपना लोके खर्च कितना किया है हर व्यक्ति सोच ले अपनी कमाई से कितना भी हो चाहे वो कोई भी हो दुनिया का दान भी भारत की बात कर रहा हूँ विदेशों की नहीं भारत में 10% से ज़्यादा किसी का 5%, किसी का 2%, किसी का 1% 10 से ज़्यादा निकले कर कोई बिर्ला हो तो 15 निकल जाए तो बाता लगए इससे 85 रुपया तुमने अपने लिए खर्च किये और 15 रुपया तुमने देवसास गुरू के लिए खर्च किये और क्या मांगते हो भगवान से, क्या लंबी लिष्ट लेकर के आते हो कितिनी लंबी लिष्ट लेकर के आते हो भगवान के पास एक रुपय मैसे 15 पैसे भगवान के 85 पैसे तुमारे क्या होगा एक बात और गले तक आगई सुना देता हूँ एक जख्ती का मकान नहीं बिक रहा था 20 लाक रुपय का मकान वो बेचना चाहिता था बहुत दुखी था कि मेरा मकान बिक जाए Dartmouth कान बिक जाए वो भगवान के पास गया अगर मेरा मकान बिक गया तो आदा तुमारा आदा हमारा ठीक है और वो मंदिर से निकला और एक डलाल आया बोले बैसाब मकान हमने सुना आप बेच रहे हैं मुले हाँ कितने का है मुले बीस लाक रुपे का वो कहता है अरी मैं अभी तो अरजी लगा करके आया और एक मिनिट में ग्राइट भेज दिया मुले भाई साथ सुनो मकान तो बीस लाक में है मगव हमारे एक बिल्ली रेती है तो उन्नीस लाक निन्यानवे हजार नो सो पचास रुपे की तो बिल्ली है उसकी कीमत है और पचास रुपे का मकान है मगव दोनों एक साथ बिकेंगे उसने का हमें क्या करना तुम बिल्ली के नाम से ले लो ये मकान के नाम से ले लो ड़न करो और मकान तैठ हो गया भगवान के पास पैसा मिल गया पहले इतना टेम नहीं लगता है ता रजश्टरी रजश्ट्री सब करा के आगए और भगवान से कहा भगवन क्या किस्मत है मेरी आप से अर्जी लगाई मकान बिग गया मगर मकान तो बिगा है पचास रुपे में और मैंने कहा था कि आधा आपका आधा हमारा पचास रुपे की पचीस रुपे ये लो भगवन पचीस में ले जाता हूँ ये उस्ताज कितना ले गया उन्नीस लाग निन्यानबे अजार 975 रुपे ले गया बिल्ली के नाम पर और पचीस रुपटी दे गया भगवान को कहीं हम ऐसा ही तो नहीं कर रहे हैं भगवान की बक्ति करकर के हम खोप कमा रहे हैं और भगवान को क्या दे रहे हैं कितना दे रहे हैं भगवान को सोचें विचार करें कि साथ परंपिजनी धादिसांग जिन्वानी माता कि इस कारिक्रम के पुन्यार्चक थे श्रीमती मेलू, संजीव जैन नेताजी, समन्भै जैन, श्रीमती बीना जैन, अमित जैन, राहुल जैन, श्रीमती राशी जैन, शुभम जैन, आनदपुरी कानपुर